अपने पेशे के साथ दूसरों से अलग करने का शौक सभी को होता है, लेकिन बहुत कम लोग होते हैं जो इसे पूरा कर पाते हैं। भोपाल के child specialist doctor G K Agarwal ने इलाज के साथ ही कई दुर्लभ पौधे, सिक्कों और टिकटों का कलेक्शन तैयार किया है। उन्होंने कई दुर्लभ पौधों को भी अपने टेरेस गार्डन में सहेजा है।
मेरी कोशिश ये रही कि जब भी किसी नर्सरी में किसी जगह जाता हूँ मैं, तो वहाँ जो दुर्लभ प्रजाति का पौधा है उसे लेकर आता हूँ और उसे डेवलप करने की कोशिश करता हूँ। कॉफ़ी का पौधा मेरे पास है, इसके अलावा मेरे पास रुद्राक्ष का पौधा है, स्टीविया तुलसी होती है जो कि खाने में बहुत मीठी होती है और डायबिटीज़ के रोगी यदि उसको खाएं तो उसका पौधा है। मेरे पास शहतूत का पौधा है।
आम, अमरूद, तरबूज के साथ पचास से अधिक पौधे इसमें शामिल हैं।
एक मेरे पास कीट भक्षी पौधा है, उसमें एक कलश टाइप का खुलता है और उसके ऊपर एक पत्ती का ढक्कन जैसा रहता है। जब भी कोई कीट मच्छर उसके पास जाता है तो वो उसकी खुशबू से अपने आप को आकर्षित करता है और जब वो कीट उसके अंदर चला जाता है तो वो उसको निगल लेता है, वो फिर कीट बाहर नहीं आ पाता।
डॉक्टर अग्रवाल के पास करीब डेढ़ सौ साल पुराने सिक्के हैं। उनके पास नए पुराने अन्य सिक्के भी हैं जो चांदी के बने हुए हैं। उन्होंने संग्रह में उस मुद्रा को भी विशेष स्थान दिया है जो देश की स्वतंत्रता तक प्रचलन में थी।
सिक्कों की जहाँ तक मैं बात करूँ तो सिक्के मेरे पास अठारह सौ बीस सदी के सिक्के हैं, अठारह सौ सोलह का है, अठारह सौ अठारह का है, अठारह सौ बासठ का है। माधवराव सिंधिया के जो पूर्वज थे उनके ज़माने के सिंधे हैं, सिक्के हैं, होलकर के ज़माने के सिक्के हैं। पुराने जो सिक्के आते थे जिनमें उर्दू में लिखा रहता था उस तरह के कुछ सिक्के हैं, कुछ सिक्कों पर फ़ारसी में लिखा रहता है वो सिक्के हैं, और वो इस प्रकार के दुर्लभ सिक्के हैं कि उनको मैं भी नहीं पढ़ पाता हूँ और मैंने कई जानकार लोगों से उसके बारे में जानने की कोशिश की, वो भी इसके बारे में नहीं बता पाते हैं।
डॉक्टर अग्रवाल को सिक्कों के अलावा डाक टिकट संग्रह का भी शौक है। उनके पास सन अठारह सौ, उन्नीस सौ और दो हज़ार की अवधि के स्टाम्प्स का कलेक्शन है।
सिक्कों के कलेक्शन में सबसे बड़ी चीज़ और स्टैम्प के कलेक्शन में जो सबसे बड़ी चीज़ है कि इससे हमारा इतिहास हम लोगों को मालूम होता है। हमको ये ज्ञात होता है कि हमारे यहाँ क्या हो रहा है, हमारे यहाँ महापुरुष कौन थे। जैसे फ्लावर्स के यदि स्टैम्प हैं तो विभिन्न प्रकार के फ्लावर्स उसमें रहते हैं। सिक्कों पर आपने देखा होगा किंग जॉर्ज के ज़माने के फ़ोटो बने रहते हैं, आज इंदिरा गांधी का फ़ोटो बना रहता है। ये राष्ट्रपति द्वारा किसी नौसैनिक बेड़े का पुनरीक्षण किया गया था, उसका टिकट है। टेलीफोन बना हुआ है, ये टेलीफोन सेवाओं के सौ वर्ष पूरे हुए थे तब डाक तार विभाग द्वारा दो रुपये का टिकट निकाला गया था।
भारतीय डाक एवं तार विभाग द्वारा रामायण पर जारी डाक टिकट के साथ ही विभिन्न महापुरुषों की जयंती, पुण्यतिथि पर जारी डाक टिकट, एशियन गेम्स पर जारी डाक टिकट का भी कलेक्शन है।
हमारे यहाँ बाल दिवस मनाया जा रहा है, हमारे यहाँ कोई भी ऐसा कार्य हो रहा है जो देश में अलग से हटके कार्य हुआ है, तो वो सभी जानकारियाँ सिक्कों पर और ख़ास तौर से स्टैम्प पर उपलब्ध होती हैं।
अजीब लुत्फ था मोबाइल ने छीन लिया, कभी खतों से भी बुझती थी इंतजार की प्यास। शायर आबिद अकील का यह शेर शौके जिंदगी को बखूबी बयां करता है। डॉक्टर जी के अग्रवाल के शौके जुनून को देखकर तो यही लगता है उनके शौक के चलते आज उनके गार्डन में दुर्लभ पौधे हैं। Bureau report, E T V Bharat.
चौबीसों घंटे लगातार खबरें देखने के लिए डाउनलोड करें E T V Bharat app.